हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित यादव और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Topper Bano में। दोस्तों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे class 9th history chapter 4 का एक जो टॉपिक है the rise of commercial forestry. पिछले वीडियो तक हमने क्या पढ़ा था, पिछले वीडियो तक हमने जो हमारा तीन कारण था डिफॉरेस्टेशन का, Why Deforestation जो हमने टॉपिक पढ़ा था उसमें जो तीन कारण हमने पढ़ा था क्या कि इंडिया का डिफॉरेस्टेशन के कारण जो है मेनली, तो उसे हमने पूरा डिस्कस किया था, पूरा टॉपिक वाइज टॉपिक, उसमें भी कई सारे पॉइंट को भी मैंने कवर किया था। अगर आपने वो उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, playlist आपको मिल जाएगी, उसमें सभी वीडियोस लाइन वाइज लाइन है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ेंगे Commercial Forestry. जैसे मैंने आपको पिछला जो वीडियो था हमारा प्लांटेशन, उसमें मैंने जब प्लांटेशन फार्मिंग पढ़ाया था तो उसमें Commercial Forestry का नाम आया था, Commercial प्लांटेशन का नाम आया था, ठीक है, कमर्शियल फार्मिंग का नाम आया था, सॉरी कमर्शियल फार्मिंग का नाम आया था। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि कमर्शियल फार्मिंग क्या होता है, ठीक है। तो कमर्शियल फार्मिंग जो हम मतलब कि प्रॉफिट के मोटिव से करते हैं, ठीक है, जिसे हम रेवेन्यू जनरेट करने के लिए कुछ रेवेन्यू कुछ रेवेन्यू जनरेट कर लें, उसके मोटिव से जो हम का फॉरेस्ट्री करते हैं या फिर या फिर कह सकें जो फार्मिंग करते हैं उसे हम Commercial Forestry या फार्मिंग कहते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि हमारे इंडिया में किस तरह Commercial Forestry का उदय हुआ, ठीक है। तो चलिए अब देखिए वाई, तो देखिए क्यों, तो सबसे पहले आके पहले देखिए the rise of commercial forestry, तो इसमें मतलब कि इसमें पहले देखेंगे कि हम मतलब कि जो ये Commercial Forestry का राइज जो है वो क्यों हुआ, ठीक है। अगर आपके क्वेश्चन पहले आता होगा Commercial Forestry, तो मैंने आपको बता दिया कि Commercial Forestry होता है यही होता है, लेकिन इसे भी हम डिस्कस में आगे डिस्कस करेंगे पूरा मतलब कि डिटेल में, और इसे हम इसका डिफिनेशन भी देखेंगे। लेकिन आपका साधारण भाषा में याद रखिए कि जो फॉरेस्ट्री जो है वो प्रॉफिट के मोटिव से किया जाता है, कुछ जनरेट कुछ रेवेन्यू जनरेट करने के लिए किया जाए, उसे हम Commercial Forestry कहते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि ये हमारे इंडिया में क्यों आता है, ठीक है, उसके लिए हमें एक बैकग्राउंड जानना होगा, ठीक है। तो वो बैकग्राउंड क्या है, ठीक है, तो बैकग्राउंड क्या है वो हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए टिम्बर शिप रेलवेज रिलेशनशिप, तो मैं हम पहले से ही स्टार्टिंग से ये मतलब कि पढ़ते आ रहे हैं, सुनते भी आ रहे हैं कि हमारे यहाँ की टिम्बर के साथ शिप रेलवेज का बहुत ही गहरा रिलेशनशिप था। मैंने आपको मतलब कि जितने भी टॉपिक पढ़ाए उसमें मैंने आपको बहुत ही स्लीपर्स ऑन द ट्रैक्स वाले में मैंने आपको मतलब कि रेलवेज और टिम्बर में क्या रिलेशनशिप था उसके बारे में बताया था कि जो टिम्बर्स थे उससे स्लीपर्स बनते थे और उन स्लीपर्स से रेलवेज के लिए ट्रैक्स के नीचे लगाने वाले मतलब कि उसे स्लीपर्स को लगाया जाता था। तो और स्लिप में भी बताया था कि मतलब कि उसमें जो नाव थे वो भी टिम्बर से बन रहे थे। तो हम अब तक देखें कि मतलब कि उसमें बहुत ही ज़्यादा गहरा कर सकते हैं कि रिलेशनशिप था इन तीनों के बीच में, ठीक है, टिम्बर शिप और रिलेशनशिप के बीच, रेलवे के बीच में, ठीक है।
तो अब देखिए, but British were worried about the use of forest by local people. अब देखिए जो ब्रिटिश थे, ठीक है, जैसे आपको पता है कि हम मतलब कि कॉलोनियल पीरियड की बात कर रहे हैं, ठीक है, जब हमारे यहाँ ब्रिटेन थे, ब्रिटिश थे लोग थे, ठीक है, तो उसमें जब ब्रिटिश थे तो उन लोगों को मतलब कि वो इस चीज़ से आश्चर्य थे या फिर थोड़ा दुखी थे कि वो नहीं चाहते थे कि हमारे यहाँ जो फॉरेस्ट है, इंडिया में जो फॉरेस्ट है वो लोकल पीपल यूज करें। अब देखिए मतलब कि लोकल पीपल का क्या मतलब, जो साधारण पीपल है, जो मतलब कि गांव में जो रहने वाले या फिर जो आसपास उस फॉरेस्ट के किनारे या फॉरेस्ट में जो रहने वाले हैं, वो ये नहीं चाहते थे कि लोकल पीपल उसे यूज़ करें, ठीक है। लोकल पीपल को नहीं चाहते थे वो यूज़ करें, ठीक है। वो चाहते थे कि जितना भी फॉरेस्ट है वो केवल हमारे यूज में आए, लो-, दूसरे लोग उसे ना यूज़ करें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कितना तरह से मतलब कि एक तो उस हमारे ही कंट्री में आकर और फिर हमें ही चाहते हैं कि हम ना यूज करें, ठीक है। तो इस तरह से आपको पता ही होगा कि मतलब कि ब्रिटिश ने कितना अत्याचार किया था, तो उसका छोड़िए, वो अलग टॉपिक है। यहाँ पर देखिए तो ब्रिटिश चाह रहे हैं कि जो लोकल पीपुल है वो जो है फॉरेस्ट का यूज ना करें, ठीक है। अब जो लोकल पीपुल है वो पूरा का पूरा जो है वो फॉरेस्ट पर ही डिपेंडेंट थे। हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरह डिपेंडेंट थे, क्योंकि जो फॉरेस्ट से वो पूरा अपना खाना बनाने से लेकर वो मतलब कि जो भी चीज़ रहने का जो, आ, जो सामान वगैरह जो भी चीज़ चाहिए वो फॉरेस्ट से ही ले लेते थे, ठीक है। वो आगे हम पढ़ेंगे क्या क्या चीज़ थी, ठीक है। अभी की याद रखिए कि उस पर बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट थे, ठीक है। They might destroy the forest. अब उन्हें ब्रिटिश को लगता क्या था कि ब्रिटिश को लगता था कि जो, आ, लोकल पीपुल हैं वो फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, लेकिन डिस्ट्रॉय असल में ब्रिटिश कर रहे थे, ठीक है, ब्रिटिश कर रहे थे। अभी हम देखेंगे कि कैसे ब्रिटिश कर मतलब कि डिस्ट्रॉय कर रहे थे। तो यहाँ पर देखिए उनको लगता था कि फॉरेस्ट को, देखिए अब दोनों लोग का आपको देखिए दोनों लोग का अलग अलग मोटिव था। ब्रिटिश कुछ अलग नज़र से देखते थे और जो लोकल पीपुल थे वो कुछ अलग नज़र से देखते थे। तो उन्हें जो लोकल पीपुल थे उनको लगता था कि ब्रिटिश डिस्ट्रॉय कर देंगे फॉरेस्ट को, वहीं ब्रिटिश को लगता था कि लोकल पीपुल डिस्ट्रॉय कर देंगे फॉरेस्ट को। जैसे कि देखिए जो लोकल पीपुल थे उनका मतलब कि फॉरेस्ट से क्या था कि मतलब कि फॉरेस्ट से फल मिल जाए खाने के लिए, या फिर कुछ मतलब कि उसके पहनने के लिए मतलब उस यहाँ से कुछ निकाल लें, या फिर कुछ घर बनाने के लिए लकड़ियाँ निकाल लें, तो इससे मतलब कि वो उस पर डिपेंडेंट थे। लेकिन ब्रिटिश के लिए क्या था, ब्रिटिश चाहते थे कि जितना भी फॉरेस्ट है उसे काट कर हम वहाँ पर फॉरेस्ट्री करें, Commercial Forestry करें, प्लांट्स उगाएँ और भी अलग अलग तरह का करें, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पर देखिए लोकल पीपल क्या चाहते थे कि नेचुरल फॉरेस्ट रहे, मतलब कि अलग अलग तरह का विभिन्नता रहे, जिससे मतलब कि उस पर एक, एक ही फॉरेस्ट से उनका हर चीज़ का पूरा हो जाए। जैसे कि मतलब कि फल कुछ खाना वगैरह है तो फल के भी पेड़ रहे, वहीं कुछ मतलब कि लकड़ी वगैरह चाहिए तो ऐसे उसके भी लकड़ी लग जाएंगे, लेकिन कुछ अलग भी तरह के लकड़ी आते हैं, ठीक है। तो इससे देखिए अगर लोकल पीपल क्या चाहते थे कि इस तरह का जंगल हो, लेकिन वहीं जो ब्रिटिश थे वो क्या चाहते थे कि ये फॉरेस्ट हो ही ना। तो इसमें देखिए एक चारा फॉरेस्ट रहे, एक चारा फॉरेस्ट न रहे, तो इसमें से मतलब कि दोनों को लगेगा ना कि ये डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, ये डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, मतलब कि दोनों का वो उसके अपोजिट सोच रहे थे, ठीक है। क्या अब देखिए क्या होता है, तो देखिए जर्मन इसके लिए क्या होता है कि इसके लिए ब्रिटिश क्या करते हैं कि किसी अलग पर्सन को बुलाते हैं। वो कौन था, तो जर्मन एक्सपर्ट Dietrich Brandis was invited. देखिए अब देखिए जो ब्रिटिश को लगता है कि जो लोकल पीपल है वो फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है, जिससे मतलब कि टिम्बर की शॉर्टेज बहुत ही तेज़ी से बढ़ जाएगी, क्योंकि उन्हें टिम्बर की ज़रूरत थी, क्योंकि ब्रिटिश को टिम्बर की ज़रूरत थी, इसकी वजह से उनको लगता था कि लोकल पीपल उसका ज़्यादा यूज़ कर लेंगे घर बनाने में और भी कई चीज़ों में, इसलिए वो डेट्रिच बेंडी को इनवाइट करते हैं। डेट्रिच बेंडिस को कौन था, तो वो जर्मन एक्सपर्ट एक मतलब कि कुछ जर्मन के ही एक्सपर्ट थे फॉरेस्ट के बारे में, ठीक है, फॉरेस्ट के ही जर्मन एक्सपर्ट थे, ठीक है। डेट्रिच बेंडिस को बुलाया जाता है, ठीक है। अब देखिए Dietrich Brandis he was he was made the first inspector general of forest in India. और डेट्रिच बेंड्रिस को इंडिया का सबसे पहला फर्स्ट इंस्पेक्टर जनरल बनाया जाता है। ये वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, बिल्कुल ही नोट डाउन कीजिए, इसे अंडरलाइन कीजिए, अभी के अभी याद कर लीजिए, ठीक है, या फिर कहीं से नोट भी कर लीजिए, ठीक है। देखिए आप, मैं भी जब आपको मतलब कि जब भी मैं आपको पढ़ाता हूँ तो बुक्स लेकर बैठिए, या फिर पेन पेंसिल या फिर जो लिखना है सब कुछ आपको यहाँ से नोट्स कर से चलना है, या फिर स्क्रीनशॉट लिया करिए, ठीक है, ताकि आपको रिवीजन करने में आसानी हो, ठीक है। बार बार आपको वीडियोज़ ना देखना पड़े, वीडियोज़ आप देखते हैं तो ऐसे अच्छा और अच्छा से रिवाइज हो जा सकता है, लेकिन टाइम का बचत होगा, ठीक है। तो अब देखिए, तो जो फर्स्ट इंस्पेक्टर जनरल थे, तो यहाँ पर मतलब कि इंडिया के जो क्वेश्चन आ सकता है, was the first inspector general of India, तो आपको याद रखना है Dietrich Brandis who was the first, he was the first inspector general, ठीक है। डेट्रिच बैंडिस, डेट्रिच बैंडिस कहाँ के थे, जर्मन के थे, ठीक है। तो उन्हें इंडिया का सबसे पहला फर्स्ट इंस्पेक्टर जनरल बनाया जाता है। अभी आपको याद रखिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि डेट्रिच बेंड्रिस को बुलाया जाता है दूसरे कंट्री से, ठीक है, अब वहाँ पर क्यों बुलाया जाता है ये भी समझ में आ गया कि वो फॉरेस्ट पर कंट्रोल करने के लिए बुलाया जाता है, ठीक है। लेकिन ये मतलब कि ये अब डेट्रिच बेंड्रिस करते क्या हैं, ठीक है, डेट्रिच बेंड्रिस करते क्या हैं, तो वहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर पाँच मार्क्स में क्वेश्चन आता है कि what did Dietrich Brandis do या what was the done by Dietrich Brandis, इस तरह से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कंटेंट आपको अच्छे से या, मतलब कि पता होना चाहिए, ठीक है। किसी भी चीज़ को याद रखने के लिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट की तरह समझने की कोशिश कीजिए, उसके बाद अपने आप ही आपको याद होने लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो he believed in which should back by legal section, ठीक है। तो ये देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, देखिए क्या कहते हैं कि उन्हें लगता था कि ठीक है, वो उन्हें लगता था कि हमें लीगल सेक्शन लाना चाहिए, ठीक है। डेट्रिच बेंड्रिस को क्या लगता था कि लीगल लीगल सेक्शन लाना चाहिए। अब लीगल सेक्शन क्या होता है अभी हम पढ़ेंगे, पहले ये देखिए साइंस ऑफ कंजर्वेशन, देखिए साइंस ऑफ कंजर्वेशन। अब देखिए लीगल सेक्शन किस तरह का था, ये था तो ये साइंस ऑफ कंजर्वेशन का था, ठीक है। साइंस ऑफ कंजर्वेशन मतलब कि क्या थे, देखिए timber production through conservation, felling of trees and grazing to be restricted. तो देखिए अब देखिए डेट्रिच बेंडिक भी कुछ अलग ही लेवल के थे, ठीक है। तो देखिए मैं अभी आपको बताया कि मतलब कि आ, कुछ सभी चीज़ों को कंजर्व करने का अलग अलग तरीका होता है, ठीक है।
मतलब कि देखिए लोकल पीपल कुछ और तरह से चाहते थे कि फॉरेस्ट इस तरह से रखें तो कंजर्व होगा, लेकिन वहीं ब्रिटिश क्या चाहते थे कि अगर हम उस फॉरेस्ट को दूसरे तरह काट कर उस पर अच्छे तरह से फार्मिंग करें तो वो फॉरेस्ट कंजर्व रहेगा। तो यहाँ पर कंजर्व करने के लोगों लोग अलग अलग मोटिव है, ठीक है। तो ब्रिटिश ब्रांडिस को क्या लगता है कि साइंस अगर हमें फॉरेस्ट को कंजर्व करना है तो हमें सबसे पहले टिम्बर के कटिंग पर टिम्बर को काटना या फिर वहाँ पर मतलब घासों को काटना, जैसे पहले के मतलब कि लोग जानवर रखते थे तो जानवर को ले जाते थे मतलब कि वहाँ पर चराने, तो वहाँ पर मतलब कि घासों को खाते थे, ठीक है। तो उससे मतलब कि वो क्या किया कि, कि जो डेटिस बैंडिस ने क्या किया कि उस पर सभी चीज़ों को कहा कि इन सभी चीज़ों पर रिस्ट्रिक्शन लगाना होगा तभी हम कंट्रोल पकड़ पाएंगे, ठीक है। तो सभी चीज़ों पे रिस्ट्रिक्शन लगाना होगा। तो इसके आगे आगे क्या होता है तो चलिए अब देखते हैं। तो देखिए लीगल सेक्शन मैंने अभी आपको बताया, तो लीगल सेक्शन में क्या था, तो rules about the use of forest resources and punishment to those who violates them. तो देखिए लीगल सेक्शन जो उन्होंने लाया तो उसमें क्या किया कि उसमें कई सारे रूल्स ला दिए, ठीक है, रूल्स और रेगुलेशन ला दिए। अब देखिए फॉरेस्ट को यूज करने के लिए, फॉरेस्ट के रिसोर्सेज को यूज करने के लिए भी लीगल सेक्शंस आ गए थे, मतलब कि रूल्स और रेगुलेशंस आ गए थे। किस लिए कि अगर आप किसी को फॉरेस्ट के रिसोर्सेज को यूज करना है तो उन्हें उन रूल्स को फॉलो करना होगा, नहीं तो वो पनिशमेंट क्या मतलब उन्हें पनिशमेंट दिया जाएगा, ठीक है, उन्हें पनिशमेंट दिया जाएगा। जैसे आप स्कूल में पढ़ते हैं, अगर आप किसी रूल्स को मतलब कि फॉलो नहीं करते हैं तो आपको पनिशमेंट मिलता है, तो सेम उसी तरह से यहाँ पर भी कर दिया गया था, ठीक है। अब वो अगर कोई उस रूल को तोड़ता है तो उसे पनिशमेंट भी दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए Brandis set up Indian Forest Service in 1864 and help formulated the Indian Forest Act of 1865। अब यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको यहाँ पर नोट डाउन करना है और इसे याद भी रखना है, ठीक है। वन मार्क्स का क्वेश्चन है। तो देखिए इंडिया में जो फॉरेस्ट सर्विस है वो ब्रिटिश ब्रांडिस के द्वारा लाया लाया जाता है, सेटअप किया जाता है। कब किया जाता है? अट्ठारह सौ चौंसठ में। अट्ठारह सौ चौंसठ में इंडियन फॉरेस्ट सर्विस क्या था, तो फॉरेस्ट के मतलब कि अलग अलग तरह का सर्विस था, ठीक है, ये सर्विस था। And help to formulate the, और ये जो है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जो है ये हेल्प करता है इंडियन फॉरेस्ट को, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट को फॉर्मुलेट करने में, उसे लाने में, ठीक है। इंडियन फॉरेस्ट एक्ट कब लाया जाता है? अठारह सौ पैंसठ। ये दोनों डेट आपको रखना है कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस अठारह सौ चौंसठ में आता है और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट अठारह सौ पैंसठ में आता है, एक साल बाद, ठीक है। अब ये जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आता है तो इस आप सोच रहे होंगे कि इंडियन फॉरेस्ट एक्ट में क्या था, तो इसमें कुछ रूल्स थे फॉरेस्ट के बारे में, ठीक है, फॉरेस्ट के बारे में थे। अब देखिए जो ये इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है ये इसमें दो बार दो बार चेंजेस भी आए थे, लेकिन हाल ही में तीन बार चेंजेस हो चुके हैं इसमें, ठीक है। जल्दी ही इसमें एक और चेंजेस हुआ है, वो वो तीसरा चेंजेस में भी आपको बताऊंगा, लेकिन आपके कॉपी में दो ही चेंजेस दिए गए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको तीसरा चेंजेस भी बताऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो देखिए दूसरे पहले हम बात करते हैं, तो देखिए ये दोनों चेंजेस कब कब लाए गए थे, ठीक है। ये चेंज दोनों चेंजेस जो है कब कब लाए गए थे, तो पहला चेंज जो है वो अट्ठारह सौ अठहत्तर में लाया गया था, ठीक है, एटीन एटीन सेवेंटी एट में, और दूसरा चेंज है वो 1927 में लाया गया था। अभी आपको यहाँ पर देखिए क्लियर कर देना, कर देता हूँ। सबसे पहले आपको याद रखना है कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जो है वो ब्रिटिश बैंडिज के द्वारा लाया जाता है अठारह में। इंडियन फॉरेस्ट सर्विस क्या था, तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में फॉरेस्ट के लिए कुछ सर्विस थी, ठीक है, जिससे ही इंडियन फॉरेस्ट एक्ट लाया जाता है अठारह सौ पैंसठ में, 1865, ठीक है। मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में बोल रहा हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, ठीक है। अब ये देखिए जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आया था इसमें दो बार बदलाव आते हैं, अमेंडेड मतलब कि चेंजेस लाना, ठीक है, दो बार चेंजेस लाए जाते हैं। कब कब, अठारह सौ अठहत्तर, eighteen seventy eight and nineteen twenty nineteen twenty seven, ठीक है। तीसरा चेंजेस भी आया था, लेकिन ये दो चेंजेस हैं ये गवर मतलब कि जब ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, जब ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट थी तब की है, इसलिए आपके किताब में दिया गया। एक, एक तीसरा चेंजेस भी है जो कि अभी हाल ही में लाया गया था, ठीक है, तो उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो देखिए इसमें चेंजेस में एक चेंजेस लाए क्या गए थे, इसमें चेंजेस क्या क्या थे, तो देखिए चेंजेस आफ्टर दी अमेंडमेंट, तो जो अमेंडमेंट के बाद जो चेंजेज आए थे वो क्या थे, तो देखिए imperial forest research institute was set up at the Dehradun in 1906। तो देखिए एक इंपेरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट को इस्टेब्लिश किया जाता है कहाँ पर, देहरादून में 1906 में, 1906 में। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मुझे कहाँ से पढ़ाया जाने लगा, ठीक है, ये कहाँ से पढ़ने लगे, हम तो कुछ मतलब कि चेंजेस के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन उसके पहले ये ज़्यादा देखिए चेंजेस हम यहाँ से देखेंगे, यहाँ पर देखिए एरो आया है, अभी हम चेंजेस देखेंगे, लेकिन उसके पहले आपको ये समझ लीजिए, ठीक है। तो 1906 में imperial forest research institute establish किया जाता है जो कि देहरादून में। अब आपको इसका फ़ोटो जो है वो आपके एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है, आप वहाँ पर देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर मतलब कि लगा नहीं पाया हूँ उसको लिए सॉरी, तो आप उस वहाँ पर देख सकते हैं, आप उसको मतलब कि फ़ोटो को देख लीजिएगा वहाँ पर। देखिए अब आप सोच रहे होंगे कि ये imperial forest research institute establish क्यों किया जाता है, बनाया क्यों जाता है, तो यहाँ पर साइंटिफिक फॉरेस्ट्री पढ़ाई जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये नया वर्ड कहाँ से आ गया साइंटिफिक फॉरेस्ट्री। अब तक हमने पढ़ा कि प्लांटेशन फार्मिंग या फिर कॉलोनियल फॉरेस्ट्री, तो अब यह साइंटिफिक फॉरेस्ट्री कहाँ से आ गया। तो देखिए जो हमने साइंस ऑफ रिजर्वेशन अभी हमने पीछे पढ़ा कि मतलब कि जो ब्रिटिश बैंड उसकी बात कर रहे थे, तो उसमें ये साइंटिफिक फॉरेस्ट्री ही मेन रोल था, ठीक है। अब ये साइंटिफिक फॉरेस्ट्री क्या था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसे हम एक नए एक नेक्स्ट मतलब कि कह सकते हैं कि एक अलग स्पेसिफिक वीडियो में इसे डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, इसके लिए स्पेसिफिक वीडियो हम लाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अभी आपको याद रखिए साइंटिफिक फॉरेस्ट्री क्या था, तो अब साइंटिफिक फॉरेस्ट्री वहाँ पर पढ़ाया जाता था, कहाँ पर, इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट। अब ये कहाँ कब इस्टेब्लिश किया था और कहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ था, दोनों आपको डेट याद रखने हैं, दोनों जगह याद रखने हैं, वन मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो देहरादून में इस्टेब्लिश किया गया था और 1906 में। अब आपको बताते हैं कि चेंजेस क्या हुए थे, ठीक है। तो amendment in the forest act of 1865, अठारह सौ तो देखिए अट्ठारह सौ जो पैंसठ मतलब कि जो अट्ठारह सौ पैंसठ में फॉरेस्ट एक्ट लाया गया था उसमें चेंजेस क्या हुए थे, ठीक है। तो चेंजेस दो बार हुए थे, तो एक बार हुआ था अट्ठारह सौ अठहत्तर में, एक बार हुआ था उन्नीस सौ पच्चीस में कि सत्ताईस में, ठीक है, उन्नीस सौ सत्ताईस में है। तो यहाँ पर देखिए अट्ठारह सौ सत्ताईस, सबसे पहले बात करते हैं कि अट्ठारह सौ अठहत्तर में जो अमेंडमेंट हुआ था वो क्या था, ठीक है। तो under the amendment of eighteen hundred seventy eight act forest was divided into three category. Forest को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। फॉरेस्ट को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया, reserve forest, protected forest and village forest. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसमें क्या क्या चीज़ था वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपको क्वेश्चन एकदम स्पेसिफिक क्वेश्चन बनता है, पाँच मार्क्स का, तीन मार्क्स का, ठीक है, कि differentiate based on the reserve forest, protected forest and village forest. तो यहाँ पर देखिए प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और विलेज फॉरेस्ट जो थे वो थोड़े से एक तरह के थे, ठीक है, लेकिन रिजर्व फॉरेस्ट बिल्कुल ही अलग था। अब देखिए इसमें आपको नाम से ही पता चल रहा है रिजर्व्ड, ठीक है, रिजर्व मतलब कि किसी चीज़ के लिए रिजर्व कर दिया गया, ठीक है। तो क्या था रिजर्व हुआ था, तो देखिए बेस्ट फॉरेस्ट, जो रिजर्व फॉरेस्ट था ये बेस्ट फॉरेस्ट था। ये जो मतलब कि फॉरेस्ट थे यहाँ पर मतलब कि जो लकड़ियाँ या फिर जो भी चीज़ पाए जाते थे उससे अच्छे क्वालिटी के रिजर्व फॉरेस्ट में पाए जाते थे, ठीक है, ये बेस्ट फॉरेस्ट था। Villagers could not take anything from this forest even for their own use. अब देखिए जो रिजर्व फॉरेस्ट था यहाँ पर केवल ब्रिटिश का रोल था, ठीक है, ब्रिटिश का रोल था, और इसमें जो भी मतलब कि कुछ भी करना है वो ब्रिटिश ही करेंगे। जो विलेजर्स हैं वो यहाँ पर कुछ भी यहाँ से ले नहीं सकते हैं, यहाँ तक कि अपने खुद के यूज के लिए भी नहीं ले सकते हैं, दूसरे के यूज के लिए तो अनदर यूज़ के लिए तो छोड़ ही दीजिए, ठीक है। तो रिजर्व फॉरेस्ट आपको पता होना चाहिए कि रिजर्व फॉरेस्ट क्या था, ठीक है। रिजर्व फॉरेस्ट मतलब कि क्या था, तो रिजर्व फॉरेस्ट मतलब कि जो बेस्ट बेस्ट क्वालिटी का फॉरेस्ट था वो था, और यहाँ से विलेजर्स जो हैं वो गांव ग्रामीण के इलाके जो हैं या फिर कोई भी केवल ब्रिटिश को छोड़कर मतलब कि यहाँ से कोई भी चीज़ यूज नहीं कर सकता है, ठीक है। लेकिन प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट में क्या था, but in the case of protected forest permission is granted on particular particular issues. देखिए लेकिन जो प्रोटेक्टेड विलेज प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट थे, ठीक है, प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट थे, यहाँ पर जो है कुछ परमिशन जो है दिए गए थे, लेकिन वो भी पर, पर्टिकुलर इश्यूज पे, ठीक है, पर्टिकुलर इश्यूज पे वो क्या थे, जैसे कि एग्जांपल में देखिए wood can be collected for fuel and house building. जो वुड है वो हाउस और बनाने के लिए, हाउस बनाने के लिए या फिर मतलब कि फ्यूल के लिए आ, तो आया ना। तो देखिए तो प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट में क्या था कि वहाँ से जो विलेजर्स हैं वो कुछ जो है आ, मतलब कि कुछ पर्टिकुलर इश्यूज़ पे पर्टिकुलर इश्यूज़ पे कुछ मतलब कि लकड़ियाँ इकट्ठा कर सकते हैं फ्यूल्स के लिए या फिर बिल्डिंग के लिए। तो अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि एक तो मान लीजिए एक पूरा एक फॉरेस्ट है, ठीक है, यहाँ पूरा फॉरेस्ट है, तो इसमें कुछ पार्ट बिल्कुल ही रिजर्व कर दिया गया, पूरा पूरा रिजर्व कर दिया, मतलब यहाँ पर विलेजर जा ही नहीं सकते हैं। ये देखिए ज़्यादातर पार्ट रिजर्व था, मैंने थोड़ा गलत बना दिया, तो ये ज़्यादातर पार्ट जो है वो रिजर्व कर दिए गए हैं, तो यहाँ पर विलेजर जा ही नहीं सकते हैं। अब ये जो कुछ बचा कुछ इलाका है यहाँ पर आ, मतलब विलेजर्स को जाए तो दे दिया जाए, लेकिन कुछ पर्टिकुलर इश्यूज पे मतलब कि कुछ लकड़ी इकट्ठा कर सकते हैं, मतलब कि कह सकते हैं कि जितना चाहे, मतलब कि अगर कोई फूड इकट्ठा करना है तो वो सब हम नहीं कर सकते हैं। तो अब देख रहे हैं मतलब कि आप यहाँ पर से जो विले जो विलेजर जो है वो फुल पूरा पूरा फॉरेस्ट पर ही डिपेंड थे, उनका लाइफ जो है बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट हुआ था, ठीक है। तो similarly changes were strength under the amendment of 1927 act. तो ऐसा ही कुछ जो ऐसा ही चेंज जो है वो 1927 के एक्ट में भी लाया जाता है। अब मैंने आपको कहा था कि तीसरा जो चेंजेज हुआ था जो कि इंपीरियल गवर्नमेंट या कॉलोनियल गवर्नमेंट के बाद हुआ था, तो वो क्या चेंज था, तो वो चेंज जल्दी ही हुआ था। तो उस चेंज में क्या हुआ था कि पहले जो है वो बम्बूज को ग्रास की कैटेगरी में आ, मतलब कि लाया जाता था, ग्रास की कैटेगरी में लाया जाता था, जिससे मतलब कि रिस्ट्रिक्शन ये नहीं थी कि मतलब कि कोई आ, आ, कह सकते हैं कि ग्रास को नहीं ले सकता है, ठीक है। ब्रिटिश के जाने के बाद आ, मतलब कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ला दिया गया था कि कोई ग्रास को मतलब कि घासों को नहीं काटी जा सकता जाता है, ठीक है। तो बम्बू जो है वो ग्रास की कैटेगरी में आता था, इसकी वजह से कोई भी जाता था तो बम्बू उसको काट लेता था। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि हमारे फिर से जो उसमें सुधार लाया गया और बम्बू को अब ग्रास की कैटेगरी में से हटाकर ट्री की कैटेगरी में रख दिया गया, ठीक है। तो ट्री की कैटेगरी में रख दिया गया। तो, तो ये एक और जो कह सकते हैं कि यह एक और चेंजेस था, ठीक है, अमेंडमेंट था, ठीक है। तो ये वैसे आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए मैंने बता दिया। तो ये था हमारा पूरा लेक्चर, पूरा लेक्चर। और अगले वीडियो से हम नेक्स्ट टॉपिक पर बात करेंगे। अगर आपको किसमें कुछ भी नहीं डाउट हो, कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।